हेलो एवरीवन, मैं हूं Anil Patidar, magnet brains Hindi में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं कक्षा आठवीं के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत भूगोल हमारा विषय है दोस्तों, और कृषि से संबंधित सारे कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ चुके हैं। अब लग बारी आती है दोस्तों NCERT सॉल्यूशन की। आपके अध्याय के बाद में जो NCERT के क्वेश्चन दिए गए हैं हम उनको करते हैं आज सॉल्व। उनके उत्तर क्या होने चाहिए, जो सटीक उत्तर होंगे उनको आज हम लोग डिस्कस करेंगे। उससे संबंधित जो भी जानकारी होगी दोस्तों वो भी मैं आप आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। देखते हैं दोस्तों कि NCERT सॉल्यूशन आपसे क्या-क्या पूछना चाह रहा है। NCERT सॉल्यूशन के अंतर्गत जो भी क्वेश्चन दिए गए हो, बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि शायद इन्हीं को पढ़ ले तो क्वेश्चन हमारा जो है एग्जाम निकल जाएगी, लेकिन इसके अलावा आपको बहुत सारे क्वेश्चन का अभ्यास करना पड़ता है दोस्तों, जिसको हम लोग एमसीक्यू और टेस्ट पेपर के माध्यम से भी आपको सॉल्व करवाते हैं। उससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिल सकता है। तो पहले तो आप ये करिएगा कि सारे के सारे कॉन्सेप्ट पढ़ लें, पूरे पे पूरी बुक्स को अच्छे से, बुक का जो पूरा चैप्टर है उसको अच्छे से रिवाइज कर ले, क्या क्या शब्द उसमें बोले गए हैं। फिर आप उत्तर पे आइए, क्वेश्चन पे आइए, और वो क्वेश्चन उत्तर को आप देखोगे, दोनों को, प्रश्न और उत्तर दोनों को समझोगे कि अच्छा इस प्रश्न का ऐसे उत्तर लिख सकते हैं। तो मैं इसमें आपको बताऊंगा भी कि प्रश्न का उत्तर कैसे लिया जाना चाहिए। जैसे पहला प्रश्न है आपका, इसमें क्या लिखा हुआ है? पहले प्रश्न में लिखा हुआ है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। जब ये लिखा होता है इसका मतलब ये है कि आपसे जो उत्तर मांगा जा रहा है वो उत्तर आपको लिखित रूप में देखना है, मतलब सब्जेक्टिव फॉर्म में देना पड़ेगा। तो पहला क्वेश्चन पढ़ते दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन पूछा गया कृषि क्या है। सीधा पूछ लिया गया कृषि क्या है। अब इसकी शुरुआत कैसे करें, ये बड़ी समस्या है कि कृषि क्या होती है। तो क्या लिख सकते हैं हम लोग कि कृषि एक प्राथमिक क्रिया है, बिल्कुल लिख सकते हैं कि कृषि एक प्राथमिक क्रिया है। और कृषि क्या है, कृषि में होता क्या है, ये पूछना है चाह रहा है कि कृषि में एग्जैक्टली होता क्या है। तो हम लोग इसमें क्या क्या करते हैं, मैं आपको बताऊं। अगर मैं बोलूं आपसे कि कृषि क्या होता है तो आप बोलोगे सर फसलें उगाना कृषि होती है। आप बोलोगे फूलों की खेती करना, सब्जी की खेती करना कृषि होती है। आप बोलोगे कि वन जो जानवरों है, जा, जानवरों को यानी पशुपालन करना भी क्या कहलाएगा, वो भी तो खेती है। तो सीधी सी बात है, हम लोग शुरुआत जो करेंगे वो करेंगे कि कृषि एक प्राथमिक क्रिया है जिसके अंतर्गत जिसके अंतर्गत हम लोग क्या करते हैं, फसलों को उगाते हैं, फूलों को उगाते हैं, सब्जियों को उगाते हैं और पशुपालन भी करते हैं। दोस्तों इसके अलावा मैंने कृषि की बहुत सारी शाखाएं भी बताई थी आपको। अगर आपको पूछा गया है उत्तर थोड़ा सा लंबा आपको लिखना है तो आप उन शाखाओं को भी लिख सकते हैं, जैसे एग्रीकल्चर, सेरीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, एपीकल्चर, वीटीकल्चर, ये हमने पढ़ा था ना, तो इन इन शाखाओं को भी आप इसके साथ में लिख सकते हैं। तो सीधी सी बात है, अगर क्वेश्चन पूछा गया तो उसका आंसर हो सकता है। तो कृषि क्या है, तो पहले आपको शुरुआत करना, जैसे इसमें मैंने सीधा शुरुआत कर दिया कि कृषि फसलों, फूलों, फलों, सब्जियों को और पशुपालन संबंधी सभी क्रियाएं कृषि कहलाती है। कृषि एक प्राथमिक क्रिया है, जो मैं सबसे पहले बोल रहा हूँ, यहाँ पे सबसे आखिरी में लिखा। इसको चाहे तो आप पहले भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। वैसे तो पहले लिखना चाहिए कि कृषि एक प्राथमिक क्रिया है जिसके अंतर्गत फलों, फूलों, सब्जियों और फसलों तथा पशुपालन आता है। इसके अलावा कृषि की विभिन्न शाखाएं हैं, जैसे इसमें यह भी लिख सकते हैं, आपको थोड़ा सा बढ़ाना हो तो कोई दिक्कत थोड़ी। इसके अलावा कृषि की विभिन्न शाखाएं हैं, शाखाएं जैसे पहला तो हो गया आपका एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर ये तो आपने पढ़ा ही है। दूसरा आपका हो गया सेरीकल्चर, सेरीकल्चर हमने पढ़ा था ना कि रेशम का उत्पादन सेरीकल्चर कहलाता है। तीसरा हमने पढ़ा था वीटीकल्चर, जो अंगूर की खेती होती है उसको बोलते हैं हम लोग वीटी कल्चर। उसके अलावा चौथा हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था हार्टिकल्चर, ये भी लिख सकते हैं आप हार्टिकल्चर। तो कृषि के अंतर्गत ये तो आता ही है। उसके अलावा क्या लिख सकते हैं कि कृषि की विभिन्न शाखाएं हैं जिसमें सेरीकल्चर, हार्टिकल्चर, एग्रीकल्चर, विटीकल्चर, ये सभी कृषि की शाखा है जिसमें तो ये सब भी क्या कहलाती है, ये सब भी कृषि कहलाती है। एग्रीकल्चर मतलब ये ऊपर वाली कृषि, सेरीकल्चर मतलब रेशम के कीट का उत्पादन, विटीकल्चर मतलब अंगूर का उत्पादन और हार्टिकल्चर मतलब बागवानी कृषि, फूलों फलों की कृषि, जिसमें ये हमने यहाँ पर लिख दिया है। तो इसको ऐसे भी आप डिफाइन कर सकते हैं कि कृषि के अंतर्गत विभिन्न प्रकार की खेती आती हैं, तो इसको भी लिख सकते हैं। तो ये भी लिखोगे दोस्तों उत्तर आपका गलत नहीं होगा। मेरे ख्याल से पहला क्वेश्चन तो बहुत ही आसान था जिसको हमने समझ लिया कि कृषि क्या होती है। ठीक है, तो भारत में लगभग 60 से 70 प्रतिशत जो लोग हैं वो कृषि पर निर्भर हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, और बहुत 50 परसेंट लोग जो है वो सीधा खेती करते ही हैं। उन कारकों का नाम बताइए दोस्तों जो कृषि को प्रभावित करते हैं। कृषि को प्रभावित करने वाले कारकों के नाम। तो पहले तो आपको उत्तर की शुरुआत कैसे करनी है, मैं पहले भी हर बार जब भी NCERT सॉल्यूशन या टेस्ट पेपर सोल्व करवाता हूं तो मैं बताता हूं कि कैसे आप प्रश्न जब पढ़ते हो तो उसके उत्तर की शुरुआत किस तरीके से होना चाहिए। इस इस उत्तर की शुरुआत भी कुछ उस तरीके से होगी कि कृषि कृषि को प्रभावित करने वाले कारकों के नाम इस प्रकार है। शुरू तो यहाँ से करना है दोस्तों, कृषि को प्रभावित करने वाले कारकों के नाम इस प्रकार है। अब कृषि को प्रभावित करने से मतलब क्या है, अगर मैं आपसे कहूँ फर फर्ज करो कि हमें कोई फसल उगानी है, मान लो आपको उगानी है कपास की फसल ना, कपास की फसल उगानी है या गेहूं की फसल, जो भी आप फसल उगाना चाहें आपको फसल उगानी है, तो क्या हर जगह उगा सकते हो क्या? आप पहले क्या देखोगे कि क्या गेहूं या कपास के लिए वहाँ कुछ उपयुक्त चीज़ है कि नहीं है। मतलब कृषि करने के लिए वहाँ की जो भूमि होती है क्या वो कृषिगत भूमि भी है कि नहीं है? उसको हम लोग कृषिगत भूमि तो बोलते हैं, कृषिगत भूमि। तो कौन सी चीज़ है जो भूमि को कृषिगत भूमि बनाती है? तो क्या हमारे यहाँ की जो भूमि है वो कृषिगत भूमि है कि नहीं, पहले हमको ये तो चेक करना पड़ेगा। तो हम लोग उसमें क्या करते हैं, पहले चेक करते हैं कि कपास कहाँ उगता है। तो मैं बोलूँगा कि यार कपास जो है ये तो काली मिट्टी में उगना चाहिए, यही बोलते ना कि कपास काली मिट्टी में उगना चाहिए, काली मिट्टी सबसे बेस्ट होती है कपास के लिए। तो आप ये बोलोगे कि यार काली मिट्टी अगर होगी तो मैं कपास उगा सकता हूँ। लेकिन अगर मैं बोलूँगा कि चलो आपको गेहूँ उगाना है तो आप क्या बोलोगे, गेहूँ के लिए तो यार जलोढ़ मिट्टी की आवश्यकता पड़ती है और उपयुक्त जो जलोढ़ मिट्टी सबसे ज़्यादा और जो उपजाऊ होती है और यह उर्वर जलोढ़ मिट्टी की आवश्यकता होती है। तो आपने बोला कपास के लिए आपको काली मिट्टी की आवश्यकता है और गेहूं के लिए आपको जलोढ़ मिट्टी की आवश्यकता है। इसका मतलब ये है कि अगर ये मिट्टी नहीं मिली तो क्या होगा, मान लो लाल पीली मिट्टी में कपास उगा दिया या जलोढ़ मिट्टी में कपास उगा दिया और गेहूं काली मिट्टी में उगा दिया, तो फर्क तो पड़ेगा ना दोस्तों। इसका मतलब जिस फसल के लिए जो मृदा आवश्यक होती है उस मृदा के अलावा आपने दूसरी मृदा में उसको उगा लिया तो क्या होगा, फसल तो प्रभावित होगी, कृषि तो प्रभावित होगी। इसका मतलब मृदा कृषि को प्रभावित कर सकती है। प्रभावित होगी मतलब कैसे, मान लो काली मिट्टी में कपास की जो उपज है, मान लो कि मुझे आइडिया तो नहीं, लेकिन एक, एक मान लो कि मान लो दस क्विंटल हो रही, मान लो किसी हेक्टेयर में मान लो इतना हो रही है, और अगर आपने काली मृदा के काली आ, मिट्टी के बजाय उसको दूसरी कम उर्वर मिट्टी में लाल पीली लेटराइट जहाँ भी आपने उसको बो दिया, तो ऐसे में क्या होगा, उसकी उत्पादकता कम हो जाए। वो उत्पन्न तो होती है दोस्तों, लेकिन पाँच हेक्टेयर पाँच क्विंटल प्रति हेक्टेयर हो जाए फिर क्या होगा, ऐसे में आपका प्रोडक्शन एकदम से कम हो गया ना। तो पूछना ये क्या चाह रहा है, क्वेश्चन को समझिए, आंसर आपके सामने है दोस्तों। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि उन कारकों के नाम बताइए जो कृषि को प्रभावित करते हैं, मतलब कृषि से संबंधित फसलों को प्रभावित करते हैं। तो एक प्रभावित करने वाला कारक तो हमारे पास आ गया, क्या आ गया, वो तो है आपका पहला कारक, दैट इज मृदा। बहुत आसान कारक था मृदा, तो पहला कारक आपको समझ में आ गया। अब दूसरे कारक की ओर बढ़ते हैं। अगर मैं बोलूं कपास के लिए कुछ इतना डिग्री तापमान चाहिए, कपास के लिए बोला जाता है कि एक तो पाला रहित, ऐसा बोला जाता है कि पाला रहित 200 दिन चाहिए उसके पास, बिल्कुल 200 दिन ऐसे होना चाहिए, 200 से 210 दिन, यही तो लिखा है आपके NCERT में, 200 से 210 दिन पाला रहित वो पूरा होना चाहिए आपका सीजन, तब जाकर के आपका क्या हो सकता है, कपास हो सकता है। तो कपास के लिए जो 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 जलवायु चाहिए वो कैसी होना चाहिए, धूप तेज गिरनी चाहिए और 200 से 200 दिन पाला रहित होना चाहिए। पाला गिर गया तो ठंड की वजह से, ठंड के समय में होती है, पाला अगर गिर गया तो कपास आपका खत्म हो जाएगा। इसका मतलब खत्म हो जाएगा का मतलब पूरा खत्म नहीं होगा, उसकी जो प्रोडक्टिविटी है वो थोड़ी सी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो मैं कह सकता हूँ दोस्तों कि दूसरा जो कारक है हमारा वो क्या समझा हमने कि भाई जलवायु भी बहुत ज़रूरी है, धूप भी तो मिलना चाहिए हर एक फसल के लिए अलग अलग, कुछ फसलों के लिए धूप ज़रूरी है और कुछ फसलों में लिखा जाता है कि हल्की हल्की धूप चाहिए, ज़्यादा धूप भी नहीं चाहिए। जैसे चाय के लिए अलग सा माहौल चाहिए, चाय के लिए अलग चीज़ चाहिए। हम हमने पढ़ा था कि अगर आपको क्या उगाना है, अगर आपको कॉफ़ी या चाय उगाना है तो उसके लिए आपको क्या ज़रूरत पड़ेगी, उसके लिए क्या प्लेन एरिया में उगा सकते हो। अगर मान लो आपको गेहूँ उगाना है, फिर चाय पे आता हूँ मैं, गेहूँ उगाना है तो आपको आपको चाहिए समतल भूमि। समतल भूमि में बहुत ज़्यादा गेहूं होते हैं क्योंकि प्लेन चाहिए, सबको बराबर पानी मिल जाता है। लेकिन अगर आपको जिसको चाय उगाना है तो चाय उगाना तो हमें पड़ेगी जरूरत मंद ढाल की, ये हमने पढ़ा है कि मंद ढाल चाहिए चाय के लिए। लेकिन कॉफ़ी अगर उगाना है तो कॉफ़ी अगर आपको प्रोड्यूस करना है तो कॉफ़ी के लिए हमें ढाल वाले इलाकों में जरूरत, ढाल वाले इलाकों में ही होती है, तो ढाल वाले क्षेत्र की जरूरत पड़ती है किसके लिए, कॉफ़ी के लिए ढाल वाले क्षेत्र की जरूरत पड़ेगी। मतलब क्या हुआ, फसलों के लिए, कृषि के लिए अलग अलग क्षेत्र की जरूरत पड़ती है। इन सबको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग स्थलाकृति। तो समझ में आया तीसरा कारक क्या हो गया हमारा, तीसरा कारक हमारा हो गया स्थलाकृति। स्थलाकृति हमारा तीसरा कारक हो गया। तो मैं कह सकता हूं कि कृषि को प्रभावित करने वाले कारकों में हमने बहुत आसानी से समझ लिया वो तीन कारक कौन से। उत्तर की शुरुआत कैसे करनी है, उत्तर की शुरुआत करनी है कृषि को प्रभावित करने वाले कारक। ये कारक मैंने जो लिखे हैं मैं मिटा रहा हूँ, दोबारा देखते हैं जो कारक हमने समझे वो सही है कि नहीं है। वही कारक है दोस्तों, स्थलाकृतिक भिन्नता होने की वजह से कृषि में फर्क पड़ता है, मृदा में भिन्नता होने की वजह से कृषि में फर्क पड़ता है और जलवायु अलग अलग होने की वजह से कृषि को प्रभावित करती है वो, क्योंकि हर एक जलवायु हर कृषि हर फसल के लिए सही नहीं होती, इसलिए जिस देश में जो जलवायु होती है उस देश में इस प्रकार की कृषि होती है। दोस्तों आपको पता है कि हमारे देश में बंगाल और वेस्ट बंगाल और बांग्लादेशी जो है ना, वेस्ट बंगाल बांग्लादेशी क्या करते हैं, ये दो से तीन बार चावल उगा लेते हैं, मतलब दो दो तीन तीन बार खेती करते हैं दोस्तों। इंडिया में से कई जगह पर खेती होती है।
आपको पता है अमेरिका इतना रिच है, अमेरिका में बहुत सारी जगह इतनी ज़्यादा ठंडी पड़ती है कि साल में खाली एक बार की फसल होती है। तो अमेरिका में खाली साल में एक बार की फसल कई जगहों पर ऐसा होता है। क्यों? क्योंकि ठंडी इतनी तेज पड़ती है, ये जलवायु उतनी ठंडी होती है कि फसलें उग ही नहीं पाती। सोच सकते हैं आप मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो आप समझ गए होंगे कि जलवायु सबसे बड़ा फैक्टर है किसी भी फसल को उगने के लिए। तो ऐसा कह सकते हैं कि कृषि को प्रभावित करने वाले कारक ये तीन सबसे इम्पोर्टेंट कारक है। आपको समझ में आ गया होगा। तो बहुत सिंपल सा उत्तर था, लेकिन समझ के पढ़ोगे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा और समझ के नहीं पढ़ोगे तो बड़ी समस्या हो, हो सकती है, क्योंकि फिर रटना पड़ेगा और हमें रटना नहीं है। हम लोग इसीलिए तो आपको इस तरह से पढ़ा रहे हैं कि आपको दिमाग में सारी चीज़ें उतर जाए और रटने की आवश्यकता ना पड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, स्थानांतरी कृषि क्या है, इस कृषि की क्या हानियाँ हैं। स्थानांतरित स्थानांतरण समझते हैं आप? मान लो फॉर एग्जाम्पल आप एक स्कूल में है ना, आप स्कूल में पढ़ रहे हैं और आपके पिताजी क्या है, गवर्नमेंट जॉब में है। समझना इसको, मैं एग्जाम्पल के थ्रू समझा रहा हूँ। अगर आप किसी स्कूल में पढ़ते हैं और आपके पिताजी गवर्नमेंट एग्जाम गवर्नमेंट सर्विसेज में है, मान लो पुलिस में ही है, है ना, तो आपको पता ना कि पुलिस में जो होते हैं उनका फटाक से इधर से उधर ट्रांसफ़र, बहुत ईमानदार जो व्यक्ति होते हैं उनके ट्रांसफ़र वैसे भी जल्दी होते हैं। मान लो आपके पिताजी पुलिस में और बहुत ईमानदार व्यक्ति है और वो सरकार से लड़ने का दमखम रखते हैं, वो ईमानदारी दिखा रहे हैं, वो करप्शन के खिलाफ है, तो बार बार सरकार उनका ट्रांसफ़र करेंगी। ट्रांसफ़र मतलब स्थानांतरण करेगी। तो क्या होगा, फिर से आपको दूसरा स्कूल जाना पड़ेगा, दूसरा स्कूल जाना पड़ेगा, है ना। तो कुछ दिन के लिए आप उस स्कूल में रहें और वहाँ पर आपने दोस्ती वगैरह बनाई, पढ़ाई की, और थोड़े दिन बाद आपके पिताजी का ट्रांसफ़र हो गया, आपको दूसरा स्कूल ढूंढना पड़ा। फिर दूसरे स्कूल में फिर आप गए, फिर आपने नए सिरे से दोस्ती की, नए सिरे से पढ़ाई शुरू करना करना शुरू की, तब तक आपके पिताजी का तीसरा ट्रांसफ़र हो गया। ठीक है, अब इसको समझना, इसी को मैं स्थानांतरित कृषि से जोड़ूंगा। तीसरा स्कूल आपने ज्वाइन कर लिया, फिर वहाँ पर वापस से वापस से आप वहाँ पर क्या कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, नए दोस्त बना रहे हो। तो ये क्या है, ट्रांसफर मतलब एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं आप, बार बार ट्रांसफर हो रहे हैं, तो इसी को हम लोग बोल इसी को बोलते हैं स्थानांतरण। ये क्या होता है, स्थानांतरण मतलब होता है स्थान में अंतर, स्थानांतरण। तो स्थानांतरण कृषि क्या होती है, क्या होता है दोस्तों, एक तो ये आदिम कृषि का उदाहरण है। किसका उदाहरण है, आदिम कृषि का, आदिम कृषि। और आदिम कृषि में भी कौन सी कृषि आती है, आदिम निर्वाह कृषि का उदाहरण है। आदिम निर्वाह कृषि मतलब आदिवासी जो जनजातियां होती हैं वो अपने जीवन के निर्वाह के लिए, अपने जीवन को जीने के लिए, अपना जीवन निकालने के लिए वो क्या करती है, वो इस प्रकार की खेती करती है, उसको बोलते हैं आदिम निर्वाह कृषि। तो इसमें होता क्या है, जनजाति के लोग क्या करते हैं, ये जंगलों में रहते तो जंगल को काटते हैं, जंगल को साफ करते हैं।
पहले तो उन्होंने क्या किया, जंगल को किया साफ, और जंगल को साफ करने के बाद जो भूमि निकली, भूमि निकाली, कौन सी भूमि, भूमि प्राप्त की किस चीज के लिए, कृषि के लिए, ठीक है ना दोस्तों। तो आदिम कृषि जो होती है, आदिम कृषि जो होती है, इसमें ये लोग क्या कर रहे हैं, इसके अंतर्गत आदिम कृषि जो है निर्वाह के अंतर्गत जंगल को साफ कर रहे हैं और भूमि कृषि के लिए प्राप्त कर रहे हैं। अब क्या हुआ, कुछ साल, अब क्या होता, आदिवासी के पास न तो उर्वरक होते हैं, न मशीनें होती हैं और न ही कीटनाशक होते हैं, कुछ भी तो नहीं होता है, कीटनाशक भी नहीं होते हैं। किन के पास, आदिवासी लोगों के पास में। तो आदिम जनजातियों के पास में क्या नहीं होता, उर्वरक नहीं होता, मशीनें नहीं होती, कीटनाशक नहीं होता और ना ही ये प्लव करते हैं, यानी खेती को जुताई वगैरह भी नहीं करते, सीधा फसल बो देते वो उग जाती है बिना उसके। तो ऐसे में क्या होगा, दो से तीन साल में, दो से तीन साल में क्या होगा, वो भूमि हो जाती है बंजर, बंजर। वो भूमि क्या हो रही है, वो भूमि हो जाती है बंजर। ये हो गई भूमि बंजर, यहाँ तक समझ में आ गया। अब उस स्कूल वाले उस पर जाइए, क्या हुआ, एक जगह इकट्ठा हुआ, एक जगह आपका स्कूल में एडमिशन हुआ, पढ़ाई करना शुरू की आपने, खेती करना शुरू की, दो तीन साल बाद आपके पिताजी का ट्रांसफर हो गया, ट्रांसफर हो गया तो आपको वापस दूसरी जगह जाना पड़ेगा। इसका मतलब ट्रांसफर हो गया, इसका मतलब वो भूमि बंजर हो गई, वहां से दूसरी जगह जाना पड़ा। अब क्या करेंगे वो आदिम लोग, क्या करेंगे, आदिवासी जनजाति वाले लोग क्या करते हैं, दोबारा से किसी और जंगल को काटते हैं और पेड़ों को काटते हैं और फिर दूसरी भूमि कृषि के लिए और बनाते हैं, तैयार करते हैं, फिर उसमें दो से तीन साल फिर खेती करेंगे। फिर क्योंकि उनके पास ना तो उर्वरक है, ना कृषि करने के लिए यंत्र है और ना ही कोई कीटनाशक है, तो ऐसे में फसलें तो कम होगी। तो फिर क्या होगा, ऐसे में मिट्टी की उर्वरा शक्ति कम हो जाएगी, बंजर हो जाएगी और दोबारा से, क्योंकि वो प्लाव भी नहीं करते उसको, प्लाव मतलब तो जुताई करना, मिट्टी को अलट पलट करना, वो भी नहीं करते। ऐसे में क्या होगा, दोबारा से उनको दूसरा खेत लेना पड़ेगा। तो ऐसे बार बार बदल बदल कर खेती करना ही क्या कहलाता है, स्थानांतरित खेती कहलाता है। दोस्तों ये खेती भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में होती है। उत्तर पूर्वी राज्यों मतलब नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा, असम, अरुणाचल प्रदेश, इन राज्यों में अक्सर इस प्रकार की खेती देखी जाती है। और खासकर सबसे फेमस जो राज्य है वो है नागालैंड की नागा जनजाति, इसको बहुत ज़्यादा मात्रा में करती है। अब इससे आप खुद सोचिए ना, अब इसमें दूसरा क्वेश्चन, पहला प्रश्न तो हमने सोच लिया कि चलो इसका उत्तर तो हमें मिल गया कि यार स्थानांतरित कृषि में क्या होती है। स्थानांतरित कृषि एक आदिम निर्वाह कृषि का उदाहरण है जिसके अंतर्गत जनजाति के लोग कृषि जंगलों को काटकर या वृक्षों को काटकर भूमि तैयार करते हैं। दो से तीन साल तक उस भूमि में पैदावार करते हैं और जब भूमि बंजर हो जाती है तो नई भूमि जंगलों को काट कर तैयार करते हैं। इस प्रकार बदल बदल कर फसलें, बदल बदल भूमि को बदल बदल कर फसलें उगाना ही क्या कहलाता है, स्थानांतरित कृषि कहलाता है। यह तो आपका पहला वाला उत्तर हो गया, बहुत सिंपल उत्तर था। नेक्स्ट है आपका कि इस कृषि की क्या हानियां हैं, हानि क्या होगी फिर इसमें। अब सीधी सी हानि हमको दिख रही ना, आप देखोगे कि यार ये लोग क्या कर रहे हैं, जंगलों को काट रहे, जला रहे हैं। अब जंगलों को काट रहे और जला रहे तो इससे क्या होगा, जंगलों को काटने और जंगलों को जलाने से क्या होगा, जंगलों को काटने और जलाने से वन जो हमारे हैं वो खत्म होना शुरू हो जाएंगे। जब हमारे वन खत्म हो जाएंगे तो हमें वनों को नुकसान तो है ना। दूसरा क्या, प्रकृति को भी नुकसान है, क्योंकि जला भी रहे ना, आप राख पैदा कर रहे हैं, तो जलाने से क्या होगा, प्रकृति को नुकसान पहुंचेगा दोस्तों। और प्रकृति को अगर नुकसान पहुंचेगा तो ये हानि हुई कि नहीं हुई, ये हानि तो हुई। और एक तो इसमें मृदा का अपरदन भी हो रहा है दोस्तों, लगातार आप जंगल काटोगे, अगर आपका वनस्पति नहीं रहेगा तो मृदा का अपरदन तो होगा। तो ये देख सकते हैं आप कि स्थानांतरित कृषि का क्या नुकसान हो सकता है। हमने दोनों चीज समझ ली दोस्तों कि स्थानांतरित कृषि क्या है और स्थानांतरित कृषि की क्या हानि है। अब देखते हैं हमारे उत्तर की क्या हमने इसको सही समझा है या गलत समझा है। फिर से दोबारा मैं इसमें पढ़ा रहा हूं, देखिए स्थानांतरित कृषि, स्थानांतरित कृषि में क्या होता है, वृक्षों को काटकर और जलाकर भूखंड को साफ किया जाता है, तब राख को मृदा में मिलाया जाता है और फसलों को उगाया जाता है। भूमि की उर्वरता की समाप्ति के बाद यह भूमि छोड़ दी जाती है और कृषक नए भूखंड पर चला जाता है, जिसे कर्तन एवं दहन कृषि भी कहा जाता है। एक और नाम है इसको, कर्तन एवं दहन, काटो जलाओ कृषि, कर्तन एवं एश एंड रॉक, ए, आ, कट एश, ऐसा कुछ ना, नाम दिया जाता है इसको कि एश एंड रॉक जो है इस तरह की कृषि, कट एंड एश कृषि के नाम से भी जानते हैं, जो भी है। लेकिन हम लोग इसको क्या समझेंगे, कृषि कर्तन एवं दहन कृषि। यहाँ तक तो आपको बहुत कुछ चीज दिमाग में घुस गई होगी। अब देखिए पूरी दुनिया में इसके अलग अलग नाम है। जैसे भारत में मैंने इसका नाम क्या बताया, ये भी आप लिख सकते हैं इसमें, क्योंकि आपको थोड़ा बड़ा उत्तर करना पड़ेगा। भारत में इस कृषि को कहते हैं झूमिंग या झूम कृषि। और ब्राजील में भी ये कृषि होती है दोस्तों, ब्राजील में इसको बोलते हैं रोका, अमेज़न के जंगलों में होती है रोका कृषि। ब्राजील में इसको क्या बोलते हैं, रोका कृषि। मैक्सिको में भी ऐसी कृषि देखने को मिलती है, मैक्सिको की जनजातियां भी इस प्रकार की कृषि करती हैं। तो मैक्सिको में इस कृषि को क्या बोलते हैं, इसको वहां पर बोलते हैं दोस्तों मिल्पा। मेक्सिको में इस कृषि को, इस प्रकार कृषि को क्या बोलते हैं? मिल्पा। और एक और बोलता है मलेशिया में भी इस प्रकार की कृषि होती है। आपके NCERT में सबके नाम दिए गए हैं। मलेशिया अगर आप देखोगे तो मलेशिया में इस प्रकार की खेती को बोलेंगे लदांग, लदांग नाम दिया गया है। तो मलेशिया में इस खेती को क्या बोलेंगे? लदांग कहा जाएगा। तो बहुत आसान हो गया। आप इसके साथ लिख सकते हैं कि इसको कर्तन एवं दहन कृषि भी कहते हैं। बाकी भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में इस कृषि का नाम झूम कृषि कहा जाता है। उसके अलावा ब्राजील में रोका कृषि, मैक्सिको में इसे कहा जाता है मिल्पा, और मलेशिया में इसे लदांग भी कहा जाता है। तो यही वो स्थानांतरित कृषि है जो बार बार, अब बार बार उसको फिर से खेत साफ करना पड़ रहा है, दोबारा से कृषि दोबारा शुरुआत करनी पड़ रही, वही शुरुआत जो उस बच्चे को करनी पड़ती जिसके पिता का बार बार ट्रांसफ़र हो रहा था। आपको हर बार नए दोस्त बनाने होते, फिर वापस सारे दोस्त खत्म हो जाते हैं, खत्म मतलब दोस्ती खत्म हो जाती है, नए दोस्त बढ़ाते हैं वो दोस्त छूट जाते हैं, मतलब भूमि बंजर होती जा रही है, ऐसा कुछ हो रहा है। तो देखो ना इसमें क्या है, अब नुकसान क्या है, हानियाँ क्या है। हानियाँ एक तो ये है कि मृदा अपरदन होता है, इससे क्या हो रहा है, मृदा का अपरदन हो रहा है। दूसरा वनों का ह्रास हो रहा है, लगातार वन काट रहे हैं जिसकी वजह से वनों का ह्रास हो रहा है, और पर्यावरण प्रभावित होता है। पर्यावरण को बहुत ज़्यादा प्रभाव प्रभाव दुष्प्रभाव पहुंच रहे पर्यावरण पे। क्यों? क्योंकि पर्यावरण को हानि इसलिए पहुंच रही है, एक तो आप जंगल काट रहे हैं, जंगल काटने से वैसे ही पर्यावरण को हानि पहुंच रही है, आप जला रहे हैं तो जलाने से वैसे ही प्रदूषण फैल रहा है, और मिट्टी का अपरदन हो रहा है जिससे भी हमें पर्यावरण को नुकसान तो पहुंचता है। तो फाइनली ये दोनों पॉइंट की वजह से ये तीसरा पॉइंट आपके सामने आता है। तो ये पर्यावरण को नुकसान आपको समझ में आ गया होगा। तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था जिसको हमने कुछ बेहतर तरीके से एग्जाम्पल के थ्रू समझा। इसमें आप आखिरी में ये वाली लाइनें भी जोड़ सकते हो कि इस प्रकार की खेती को भारत में झूम, ब्राजील में रोका, मेक्सिको में मिल्पा और मलेशिया में लदांग भी कहते हैं। तो ये थोड़ा आंसर आपका सटीक और लंबा भी हो जाएगा। नेक्स्ट कृषि है दोस्तों, रोपण कृषि क्या कहलाती है। रोपण क्या होता है? पहली बात तो ये रोपण कृषि कुछ विशेष फसलों के लिए की जाती है, जैसे रोप लगाना होता है, जैसे चाय का रोप लगाना होता है, चाय को बोलते हैं हम लोग, कॉफ़ी का रोप लगाना होता है, ये रोपण कृषि होती है। लेकिन रोपण कृषि का जो मेन उद्देश्य है उसमें क्या होता है, एक तो बहुत ज़्यादा मात्रा में निवेश की आवश्यकता पड़ती है, पूंजी बहुत लगती है, और श्रमिकों की संख्या भी दोस्तों ज़्यादा होती है। आपने चाय बागान का फोटो मैंने आपको बताया था, और चाय बागान में जो भी काम करते हैं वो लोग श्रमिक जो काम करते हैं, मशीनें वो काम नहीं कर सकती, वो हाथों से बारीक काम होता है थोड़ा सा, इस वजह से उसमें मजदूरों की ज़्यादा संख्या लगेगी। और इसका मेन उद्देश्य व्यावसायिक होता है, इसका सर्वाइवल के लिए नहीं बल्कि व्यावसायिक उद्देश्य से इस प्रकार की खेती की जाती है। तो रोपण खेती में केला, काजू और चाय और काफ़ी इस तरह की खेती करना, तो कुछ चार अलग अलग चार पॉइंट्स हमने समझा है, क्योंकि इसे पैराग्राफ में पढ़ोगे ना दोस्तों तो याद ही नहीं रहेगा। ऐसे में हम लोग पॉइंट बना बना के पढ़ेंगे तो बहुत आसानी से आपको याद रह जाएगा कि तो रोपण कृषि क्या है। तो रोपण कृषि लिख के आप लिख सकते हैं, रोपण कृषि वाणिज्यिक कृषि का एक प्रकार है। वाणिज्यिक कृषि है ये, क्योंकि हमने कृषि के प्रकार में इसको समझा था। मिश्रित कृषि के बाद इसी का तो नंबर आता है रोपण कृषि का। तो इसमें क्या वाणिज्यिक मतलब व्यापार के उद्देश्य से की गई खेती है। तो कह सकते हैं पहला तो कि रोपण कृषि वाणिज्यिक कृषि का एक उदाहरण है। दूसरा, इसमें बड़े पैमाने पर मजदूरों की आवश्यकता पड़ती है, बड़े पैमाने पर श्रम की जरूरत पड़ती है और पूंजी की बहुत ज़्यादा निवेश करना पड़ता है, तभी तो प्रोडक्टिविटी आती है बाद में। तो इसमें ये ऐसी खेती है जो हर कोई नहीं कर सकता है, इसको लिए बड़ा बड़ा किसान चाहिए जिसके पास काफ़ी पैसा हो, क्योंकि पहले पैसा और मजदूर दोनों लगाने पड़ते हैं तभी तो प्रोडक्टिविटी आती है, तब बहुत फ़ायदा मिलता है। इसमें वैज्ञानिक विधियों का उपयोग भी किया जाता है। देखिए वैज्ञानिक विधियों का उपयोग किया जाता है अच्छी प्रोडक्टिविटी लेने के लिए। हमें यहाँ पर मृदा का परीक्षण भी कराना पड़ेगा, यहाँ पर उन्नत बीजों का इस्तेमाल भी किया जाना पड़ेगा, मशीनों की आवश्यकता भी होगी कुछ कुछ हद तक जब प्लांटेशन करना होगा तब। तो ऐसे में यहाँ पर पूरे वैज्ञानिक तौर तरीकों का इस्तेमाल करना पड़ता है। रोपण कृषि में एक और चीज़ है कि रोपण कृषि में आपके पास परिवहन जाल अच्छा होना चाहिए। परिवहन जाल अगर अच्छा नहीं है तो समस्या हो जाएगी। तुरंत आपको वहाँ से लिया और तुरंत ट्रकों या रेलवे के माध्यम से तुरंत कारखाने या फिर कारखाने आपके उसी प्लांट के आसपास होने चाहिए। रोपण कृषि में कारखाने या तो बिल्कुल निकट होने चाहिए या जो ट्रांसपोर्टेशन परिवहन जाल इतना मजबूत होना चाहिए कि आपकी फसल को तुरंत पहुंचा दे उस जगह पर। उदाहरण समझते हैं कुछ मुख्य फसलें कौन कौन सी, जैसे चाय। चाय को रोपण कृषि के अंदर में समझा जाता है। चाय सबसे प्रमुख रोपण कृषि के अंदर का मुख्य एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है कहवा यानी कॉफी भी इसका उदाहरण है, काजू उसका उदाहरण है, रबर और केला। ये चार पांच उदाहरण आप, चार उदाहरण आप रख सकते हो याद कि चाय, कहवा और यानी कॉफी, काजू, रबर और केला, ये सारे की सारी रोपण कृषि का उदाहरण है दोस्तों। इसमें जो होता है इसमें बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पर मजदूर की ज़रूरत पड़ती है, पूंजी की आवश्यकता पड़ती है, व्यावसायिक प्रकार की खेती है और परिवहन जाल भी इसमें चाहिए और वैज्ञानिक पद्धति का इस्तेमाल भी इसमें किया जाता है, ठीक है। और लेकिन ये क्या है, ये एक बार फसल उगते हैं। रोपण कृषि की एक और खासियत है, ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि रोपण कृषि आपने चाय उगा ली तो साल में दो दो तीन तीन बार उगा रहे। ये इसकी खासियत है, एकल फसल उगाई जाती है। एकल मतलब साल में एक ही बार उगती है, तो साल में एक बार ये फसलें उगाई जाती हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर पाँच है हमारा। क्वेश्चन नंबर पाँच है कि सरकार किसानों को कृषि के विकास में किस प्रकार मदद कर सकती है। सरकार किसानों को कृषि में किस प्रकार मदद कर सकती है। तो अब ये इस प्रश्न का उत्तर आप तभी समझ पाओगे दोस्तों जब आपको पता होगा कि किसानों की समस्या क्या है। जब हमको पता होगा कि किसानों की समस्या क्या है तभी तो हम समझा पाएंगे कि अच्छा इस समस्या से किसानों को निजात कैसे मिल रहा है या सरकार किसानों को हेल्प कैसे कर रही है। तो देखते हैं सरकार क्या कर रही है किसानों के लिए।
किसानों की क्या क्या समस्या है, पहले समस्या पर थोड़ा गौर कर लेते हैं। किसानों की समस्या क्या है? किसानों की एक समस्या तो ये है कि किसान जब फसल उगा लेता है तो उसको मजबूरी में, पास की मंडी में मजबूरी में भाव न देखते हुए, क्योंकि उसको पैसे की ज़रूरत है, उसको तुरंत, और उसके पास जगह भी नहीं है दोस्तों रखने की। हमने किसानों की चिंता पढ़ी थी। किसानों की चिंता क्या थी? मुख्य चिंता का विषय ये था कि किसान के पास अपने अनाज को रखने के लिए भंडारण की कमी है, और भंडारण की कमी होने की वजह से वो उस फसल को अपने घर पे नहीं रख सकता। ऐसे में उसको मजबूरी में, ताकि फसल खराब ना हो जाए, इस वजह से उसको मंडी में उसी दाम पे बेचना पड़ता है, भले ही वो कम मिल रहा हो। क्यों? क्योंकि उसकी मजबूरी है, तो मजबूरी में उसको फसल बेचना पड़ रही है। दूसरा है कि किसान के पास में पैसे की कमी होती है, वो इन्वेस्ट नहीं कर सकता क्योंकि गरीब किसान है। मैंने बोला था ना, भारत में किसान किस प्रकार के किसानों की संख्या ज़्यादा है? छोटे किसान, सीमांत किसानों की संख्या ज़्यादा है, जिनके पास छोटे कृषि जो थे उनकी संख्या बहुत ज़्यादा है। ऐसे में क्या होगा? ऐसे में इन किसानों के साथ सबसे बड़ी समस्या ये आ जाएगी कि किसान जो है कैसे भाई बीज खरीदेंगे, बीज नहीं खरीद पाएंगे। जब किसान बीज नहीं खरीद पाएंगे तो फसलें कैसे उगाएंगे? किसानों के पास मशीनरी के लिए पैसे नहीं है, तो किसान को चाहिए लोन की सुविधा। तो देखिए सरकार क्या क्या कर रही है। सरकार द्वारा किसानों को कृषि विकास में मदद, सरकार द्वारा किसानों को बिखरे खेत को चकबंदी कर एक स्थान पर एकत्रित किया गया है। सरकार क्या, क्या कर रही है? चकबंदी कर रही है। चकबंदी क्या होती है? चकबंदी का मतलब होता है छोटे छोटे जो खेत है उनको एक जगह इकट्ठा कर रही है, मतलब व्यवस्थित कर रही है ताकि उसको आधुनिक रूप से बदला जाए, क्योंकि मशीनों का इस्तेमाल नहीं कर सकते बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में, उनको व्यवस्थित करके चकबंदी करवा रही, चारों तरफ से मेड़ वाला व्यवस्थित करवा रही ताकि वो आराम से उसमें काम कर सकते। चकबंदी का मतलब होता है बिखरे खेत को एक जगह इकट्ठा करना। सरकार किसानों को उर्वरकों, कृषि उपकरणों, कीटनाशकों आदि के लिए आर्थिक सहायता बैंकों के द्वारा लोन दिला रही है। सरकार अलग अलग योजना चला करके किसानों को अलग अलग प्रकार की सुविधा दे रही है कि किसान जो है इस तरह का एक अगर किसान लोन के लिए अप्लाई करता है तो उसको मशीनरी के लिए लोन मिल जाएगा। किसानों को उच्च उपज देने वाले बीज, उर्वरक आदि उपलब्ध कराकर उत्पादन को बढ़ाने में सहायता कर रही है सरकार। तो ये तो आप देख ही रहे कि लगातार उत्पादन को बढ़ाने के लिए सरकार क्या कर रही है, किसानों को लगातार उर्वरक और बीज उपलब्ध करा रही है। सरकार कृषि के उत्पादों और भंडारण के वितरण की सुविधा प्रदान कर रही है। बड़े बड़े वेयर हाउसेस बना रही है सरकार ताकि उसका भंडारण किया जा सके। तो ये बहुत सिंपल से चार पॉइंट थे जिसको आप समझ सकते हैं कि सरकार किस प्रकार से कृषि विकास के लिए लोगों की यानी किसानों की मदद कर रही है, हमने समझा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन क्या है जरा देखते हैं। इससे पहला वाला क्वेश्चन आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। अभी तक जो हमने प्रश्न किए दोस्तों उसके उत्तर आपको लिखित रूप में देने थे। अब आपको जो क्वेश्चन क्वेश्चन समझ में आ रहा है, क्वेश्चन नंबर दो, उसको आपको सही उत्तर चुनना है। नहीं, चार विकल्प आपके सामने हैं और इसमें से आपको सही उत्तर चुनना पड़ेगा। क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन समझते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है कि उद्यान कृषि का क्या अर्थ होता है। उद्यान कृषि मतलब, उद्यान कृषि का मतलब हम लोग ने अभी समझा था, अगर आपने प्रीवियस क्लास देखी ना दोस्तों तो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। हमने पढ़ा था हार्टिकल्चर। हार्टिकल्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, उद्यान कृषि बोलते हैं। तो हार्टिकल्चर अगर आपने पढ़ा है तो आपको बहुत आसानी होगी इसको समझने में। तो हार्टिकल्चर मतलब होता है उद्यान कृषि। इसमें क्या होता है, हार्टिकल्चर में करते क्या हम लोग, हार्टिकल्चर में हम लोग क्या करते हैं, क्या हम लोग गेहूं उगाते हैं? ये तो एग्रीकल्चर में करते हैं भाई, गेहूं का उत्पादन तो हम लोग एग्रीकल्चर में करते हैं। क्या हम लोग आदिम कृषि करते हैं? तो यार वो तो स्थानांतरित कृषि हो गई, अभी हमने पढ़ा है, बहुत इतनी देर से मैं उसके बारे में कितना सारा बोल रहा था। तो स्थानांतरित कृषि हो गई, आदिम कृषि। तो, तो बचा हुआ क्या है दोस्तों आपका सही आंसर, फलों और सब्जियों को उगाना ही क्या कहलाएगा, यही कहलाएगा आपका हार्टिकल्चर यानी उद्यान कृषि कहलाएगा। तो आपका सही उत्तर क्या है दोस्तों, सही उत्तर आपका है उद्यान कृषि यानी फलों व सब्जियों को उगाना। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं हार्टिकल्चर के नाम से भी जानते हैं इसको। तो यहाँ तक आपको पिक्चर तो क्लियर हो गई, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था दोस्तों। तो इसमें पहले आपको सोच विचार करना है कि इसको कहते हैं, क्योंकि क्या हिंदी में शब्द लिख दिया और उद्यान कृषि की जगह हमारे NCERT में हार्टिकल्चर लिखा हुआ है, तो ये तो गलत हो गया भाई कि आप लिख दे कुछ और रहे पूछ कुछ और रहे हो। तो कभी कभार इंग्लिश के शब्दों को हिंदी में आपको ट्रांसलेट करके या उसके उत्तर पता होना चाहिए कि इसका मतलब क्या होता है दोस्तों। अगर नहीं पता होगा ना तो समस्याएं क्रिएट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सुनहरा रेशा से क्या अभिप्राय है? सुनहरा रेशा, गोल्डन फाइबर। अगर इसकी बजाय मान लो ऐसा क्वेश्चन कर लेता ना कि गोल्डन फाइबर क्या है, गोल्डन फाइबर किसे कहते हैं, तो ये सुनहरे रेशे का अंग्रेजी में मतलब होता है दोस्तों। गोल्डन फाइबर किसे कहते हैं, तो गोल्डन फाइबर, क्या चाय को गोल्डन फाइबर कहते हैं? चाय क्या गोल्ड कलर की दिखाई देती है? नहीं यार, चाय तो ग्रीन होती है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आंसर नहीं हो सकता। कपास व्हाइट कलर का होता है, गोल्डन तो हो ही नहीं सकता। सुनहरा तो, सुनहरा का मतलब तो सोने जैसा गोल्डन दिखाई देता है। क्या पटसन दिखाई देता है? अब आप सोचिए पटसन क्या है, जूट का नाम तो सुना होगा ना, जूट जो होता है तो जूट ही पटसन तो है। तो जूट जो होता है वो गोल्डन कलर का होता है। आपने कभी बोरे देखे हैं आपके घर में जो जूट से बने होते हैं? कुछ थैले होते हैं ना बड़े बड़े जो जूट से बने होते हैं, पीले रंग के हल्के से गोल्ड कलर के होते हैं वो, तो वो क्या किस चीज़ से बनते हैं? वो पटसन से तो बनते हैं। टाट पट्टियाँ जो स्कूलों में, शासकीय स्कूलों में, आज भी कुछ स्कूलों में, प्राइमरी स्कूल्स में तो अक्सर बच्चों को जो है ज़मीन पे बिठाया जाता है, और पुराने समय से हमारे देश में यही चल रहा है। अभी भी बहुत सारे स्कूलों में उतना ज़्यादा तरक्की नहीं हुई है, लेकिन अगर तो उसमें नीचे बैठना में कोई गलती तो नहीं है, कोई गलत बात नहीं है। जब नीचे बैठते हैं ना बच्चे तो उसमें क्या है, वो जो जिस टाटपट्टी पर बैठते हैं ना दोस्तों, वो भी जूट से बनी होती है। तो जूट जो है वो गोल्डन कलर का दिखा है, उसमें आप अलग से कलर पोत सकते हो, अलग बात है, लेकिन जो ओरिजिनल कलर है दोस्तों वो क्या होता है, वो गोल्डन रंग का ही होता है। इसलिए इसको क्या बोलते हैं, सुनहरा रेशा कहते हैं। किसको?
पटसन को कहा जाता है। तो राइट आंसर क्या हो गया दोस्तों आपका? पटसन हो गया। क्या आपको पता है दोस्तों पटसन देश में सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? थोड़ा सा ये, थोड़ा सा हम लोग इसके साथ साथ जीके की बातें भी कर सकते हैं कि पटसन देश में सबसे ज़्यादा कहाँ होता है। पहली बात तो दुनिया में कहाँ होता है? दुनिया में टॉप पर हमारा देश है, इसलिए तो इसकी बात कर रहा हूँ मैं। और दूसरे नंबर पर दोस्तों बांग्लादेश है। तो पहले पहले नंबर पर हमारा देश और दूसरे नंबर पर बांग्लादेश, ये दो देश दुनिया में टॉप पर है। किस चीज़ में? पटसन की खेती पर है। तो हमारे देश में सबसे ज़्यादा पटसन होता कहाँ है? चलो भारत में तो होता है, लेकिन हमारे देश में होता है दोस्तों पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा पटसन की जूट की खेती होती है। तो ध्यान रखना कि भारत में जूट की खेती में सबसे टॉप पर है पश्चिम बंगाल, और भारत दुनिया में टॉप पर है, जबकि बांग्लादेश भारत के बाद आता है पटसन की खेती में, जूट की खेती में। यहाँ पर जूट की खेती बहुत ज़्यादा होती है। दोस्तों एक बहुत तेज हवा चलती है उन क्षेत्रों में जिसको काल बैसाखी का नाम दिया जाता है। ये काल बैसाखी जब आती है ना वहाँ पर, तो जूट की फसल को खराब कर देती है। तो काल बन के आती है बैसाख महीने में जो हवा, उसको कहते हैं काल बैसाखी। सोचो कैसे नाम दिया जाता है। भारत के बहुत सारे नाम तो आपको वैसे ही समझ में आ जाते हैं, अगर आप उनको थोड़ा सा संधि विच्छेद करके थोड़ा जोड़ के समझोगे ना तो बहुत आसान हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉफी का प्रमुख उत्पादक कौन सा देश है? भाई भारत में भी होती है कॉफी, तो ब्राजील में भी होती है, रूस में भी होती है। रूस में शायद भले ही थोड़ी सी ना थोड़ी सी कम हो, लेकिन फिर भी तीनों देश में होती तो है ना। लेकिन सबसे ज्यादा कौन सा है पूछ ला, मुख्य उत्पादक देश कौन सा? पूरी दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश जो है दोस्तों वो कौन है? ब्राजील है। भारत उत्पादक तो है लेकिन इतना बड़ा निर्यातक नहीं है, इतना बड़ा उत्पादक नहीं है जितना ब्राजील है। ब्राजील में मैंने आपको बताया था एक बंदरगाह था। बंदरगाह क्या होता है दोस्तों? बंदरगाह, हम लोग हर एक चीज का मतलब भी समझें। कहीं मान लो नया शब्द बोल दिया मैंने तो उसका मतलब क्या होता है वो भी जरूरी है। बंदरगाह क्या होते हैं दोस्तों? बंदरगाह वो होते हैं जैसे फॉर एग्जांपल आप अपने स्कूल जाते हो, कहीं जाते, कहीं भी जाते हो ना, स्कूल जा रहे हो या, या बस स्टैंड पे खड़े हो बस में बैठने के लिए, तो बस में बैठने के लिए आप कहाँ खड़े होते हो? बस स्टॉप पे खड़े होते हैं ना, तो बस स्टॉप से वो बस आपको उठाती है। तो ये बंदरगाह जहाजों के बस स्टॉप होते हैं जहां से वो माल को उठाते हैं। तो कुल मिला के बंदरगाह वो होते हैं जहां से जहाजों में माल भरा जाता है, और ये तटीय इलाकों में होते हैं, जैसे गुजरात में आ गया, मुंबई में आ गया, मध्य महाराष्ट्र में आ गया, गोवा में आ गया, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, बहुत सारे जो राज्य ना नीचे जुड़े हुए हमारे आ, समुद्र से, सभी राज्यों में क्या मिलेगा आपको? बंदरगाह मिलेंगे। तो बंदरगाह एक बड़ा फेमस बंदरगाह है इस ब्राजील में, क्योंकि आपको अपने देश से दूसरे देश माल भेजना तो कैसे भेजोगे आप? भाई आप फ्लाइट से भेजोगे तो बहुत महंगा पड़ जाएगा, और वैसे इतना भारी भेजोगे तो फ्लाइट नीचे नहीं आ जाएगी क्या?
तो बहुत बड़ा बड़ा भारी भारी माल आप कैसे भेजोगे? हर जगह रोड की सब सुविधा तो नहीं है और कोई देश घुसने भी नहीं देगा रोड से। तो एक दूसरा तरीका है पोर्ट, समुद्र के रास्ते सस्ता भी पड़ता है दोस्तों, और बहुत भारी भारी कंटेनर उठा के ले जाते हैं, बड़े बड़े जहाज पानी पे तैरते हैं। तो बंदरगाह से ही तो होगा निर्यात। तो ब्राजील का एक बंदरगाह जिसका नाम है सेंटोस बंदरगाह, मैंने पहले भी कहा था इसके बारे में, सेंटोस बंदरगाह। इस इसी सेंटोस बंदरगाह से सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का प्रोडक्शन होता है, मतलब निर्यात होता है, इसलिए इस बंदरगाह का नाम भी क्या रख दिया गया है, इसका नाम रखा गया है कॉफ़ी बंदरगाह। इसका नाम कॉफ़ी बंदरगाह के नाम से प्रसिद्ध किया गया है, बहुत फेमस है, उसी नाम से जानते हैं। तो ब्राजील इसका आंसर होगा दोस्तों, कॉफ़ी का प्रमुख उत्पादक। इसका उत्तर भी जान लेते हैं, ये आपका उत्तर रहा Brazil is the right answer. समझ में आ गया आपको? ये भी चीज़ लिख लीजिएगा, जो चीज़ें मैं पढ़ा रहा हूँ दोस्तों उसको ध्यान रखिए, हो सकता है कि आपको आगे ये बहुत काम आने वाली है। नेक्स्ट, ये तो हमने क्वेश्चन समझ लिया जो हमें विकल्प चुनना था। हमारा तीसरा क्वेश्चन बोलता है कि कारण बताइए, कारण बताना है, भारत में कृषि एक प्राथमिक क्रिया है। आप बोलोगे हाँ सर है ना, बिल्कुल सही बोल रहे हैं तो, लेकिन कारण बताओ, प्राथमिक क्रिया क्या होती है बताना पड़ेगा। तो प्राथमिक क्रिया क्या होती है? प्राथमिक क्रिया मतलब प्रकृति से के प्रकृति का इस्तेमाल करके उत्पादन करना ही तो प्राकृतिक क्रिया है। तो प्राकृतिक चीजों का इस्तेमाल होता है ना इसमें, जैसे मृदा का इस्तेमाल करते हैं हम लोग, तो इसलिए तो हम लोग क्या बोलते हैं, ये प्राथमिक क्रिया है, बिल्कुल सही है, प्राथमिक क्रिया है, बिल्कुल इससे नकार नहीं सकते। कारण बताना है क्या सही है, अगर हमने बोला सत्य है तो बोलते हैं ना कि कारण बताओ, असत्य तो नहीं बताना होता, ये तो सत्य है तो कारण बताना पड़ेगा। तो कारण क्या है, पढ़ते दोस्तों इसको। प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत उन सभी क्रियाओं को शामिल किया जाता है जिनका संबंध प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन और निष्कर्षण से है। प्राकृतिक संसाधन के उत्पादन मतलब प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत क्या आते हैं दोस्तों, जैसे हम लोग जो फसलें उगा रहे हैं, हम लोग फल फूल सब्जियां सारी चीज उगा रहे हैं, सब क्या है, ये सारी की सारी चीजें प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत आती है। भारत की कृषि में फलों फलों फसलों सब्जियों फूलों को उगाना ही और पशुपालन सब शामिल है। ये सारी चीज़ क्या है, प्राकृतिक चीज़ों को बढ़ावा देना है, तो उनको उगाना ही, सभी क्रियाएं प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत आती है, इसलिए कृषि क्या है, एक प्राथमिक क्रिया है। तो कृषि में हम लोग जो जो भी काम कर रहे हैं वो सब प्राकृतिक प्रकृति से जुड़ी हुई हैं और वो सारी चीज़ें ही प्राकृतिक प्राथमिक क्रियाओं में आती हैं। ठीक है, तो प्राथमिक क्रियाओं सीधा सीधा जुड़ाव होता है प्रकृति से। इसमें हम लोग इस्तेमाल किसका करते हैं, प्राकृतिक संसाधनों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम जलवायु का इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम लोग मृदा का इस्तेमाल करते हैं, हम लोग तापमान, हम लोग भूमि का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारी चीज़ क्या हो गई, ये सारी चीज़ बोल सकते हैं ना हम लोग कि प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके जो उत्पादन होता है उसी को हम लोग बोलते हैं प्राथमिक क्षेत्र। तो प्राथमिक क्रिया में यही तो हो रहा है। कृषि में हम लोग बिना मृदा के आप कृषि कर सकते हो कि कोई नहीं कर सकता? बिना मृदा के नहीं, बिना जलवायु, बिना वर्षा के कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? आपके पास भूमि ही नहीं, कैसे करोगे? तो ये पॉसिबल नहीं है। तो प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके की गई जो उत्पादन होता है उसी को हम लोग बोलते हैं प्राथमिक क्रिया। नेक्स्ट बात करते हैं दूसरा, विभिन्न फसलें विभिन्न प्रदेशों में क्यों उगाई जाती है? मतलब अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग प्रकार की फसलें उगाई जाती है, क्यों उगाई जाती है? कारण बताना है। कारण क्यों बताना है? क्योंकि मान लो मैं बोलूँ कि भाई महाराष्ट्र में, समझना इसको आराम से, महाराष्ट्र में काली मिट्टी है, ठीक है, काली मिट्टी है, तो वहाँ पर मैं क्या उगा सकता हूँ? वहाँ पर मैं उगा सकता हूँ कपास, ठीक है। लेकिन मैंने महाराष्ट्र में नहीं उगाया, मैं साउथ इंडिया में कहीं केरल में जाके उगा रहा हूँ, जहाँ पे काली मिट्टी ही नहीं है, केरल में कपास उगा दूंगा तो कैसे उगेगा? नहीं उगेगा ना। तो क्या केरल में कपास उगेगा? नहीं उगेगा। मृदा के अकॉर्डिंग सारी फसलें उगती है। तो मृदा जहाँ पर भिन्न भिन्न पाई जाती है वहाँ पर आपको भिन्न भिन्न फसलें दिखाई देगी। जलवायु जहाँ भिन्न भिन्न दिखाई देगी वहाँ पर आपको फसलें भिन्न भिन्न दिखाई देगी। तो मृदा, जलवायु ये भी तो है, और स्थलाकृति ये भी तो फर्क पड़ता है। अगर मैं बोलूँ ढाल वाला एरिया है तो आपको कौन सी खेती करना चाहिए? आप बोलोगे सर चाय कॉफ़ी उगा लो, ढाल वाले खेत क्षेत्रों में चाय कॉफ़ी, फल सब्जियां और ये जो आपके एप्पल होते हैं ये उग सकते हैं। बाकी आप गेहूं तो नहीं उगा सकते, चावल तो नहीं उगा सकते, आप मक्का नहीं उगा सकते, दूसरी खेती नहीं कर सकते। कुल मिला के स्थलाकृति इंपॉर्टेंट है। तो भिन्नता के कारण क्या है? विभिन्न फसलें विभिन्न प्रदेशों में उगाई जाती है, अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग फसलें क्यों उगाई जाती है? तीन कारण हैं दोस्तों। हम उत्तर तो बहुत बड़ा लिखेंगे भले ही, लेकिन ये तीन कारण उसका मुख्य फोकस होगा। हम देख लेते हैं हमारे उत्तर में क्या है। ये तीन कारण आपको याद रहेंगे, मैं मिटा रहा हूँ इसको क्योंकि हमको उत्तर देखना है, ठीक है। ये आपका उत्तर है। देखते हैं हमने जो तीन कारण क्या, मृदा, जलवायु और स्थलाकृति। अब देखो यहाँ पर क्या है, वो तीनों स्थलाकृति, मृदा और जलवायु, यही चीज इसमें दी गई है, आपको ध्यान वही रखना है। अब उत्तर को कैसे लिखा, विभिन्न फसलें विभिन्न प्रदेशों में इसलिए उगाई जाती हैं क्योंकि विभिन्न प्रदेशों में भिन्नता पाई जाती है। किस चीज की भिन्नता पाई जाती है? स्थलाकृति की, मृदा की और जलवायु की भिन्नता पाई जाती है। तो स्थलाकृति की, मृदा की और जलवायु की भिन्नता पाई जाती है। तीनों चीजों को खाली ध्यान में रखना है, स्थलाकृति की, मृदा की और जलवायु की विभिन्नता पाई जाती है। इन तीनों की विभिन्नता पाई जाने की वजह से ही यही कारण है कि अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग प्रकार की खेती की जाती है। तो विभिन्न स्थलाकृति, मृदा, जलवायु में भिन्नता फसलों में ही पैदा होती है। तो जलवायु में भिन्न भिन्न विभिन्न फसलें पैदा होती है, तो अलग अलग जलवायु में अलग अलग होगी ना। सीधी सी बात है, बहुत सिंपल सा लॉजिक था कि जहाँ पर जो जलवायु कारक भिन्न भिन्न होंगे वहाँ पर उस प्रकार की खेती भी की जाएगी। अगला प्रश्न है हमारा, अंतर स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर चार क्या है? निम्नलिखित में अंतर स्पष्ट कीजिए। अंतर स्पष्ट करना है कि क्या इसमें अंतर होता है। तो अंतर क्या है? पहला क्या बोलता है कि प्राथमिक क्रियाएं और तृतीयक क्रियाओं में अंतर क्या होता है। हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे, अंतर आपको समझ में आ जाएगा। प्राथमिक क्रियाओं और तृतीयक क्रियाओं में क्या अंतर होता है। हमने तीन क्रियाएं पढ़ी थी, तीन आर्थिक क्रियाओं के बारे में मैंने बात की थी। पहला है आपका प्राथमिक क्रिया, है ना, प्राथमिक क्रिया, ये पहला हमने प्रीवियस क्लास में इसको डिस्कस भी किया था। दूसरा है आपका द्वितीयक क्रिया, द्वितीयक क्रिया ये, और तीसरा आपका क्या है दोस्तों, तीसरा है आपका तृतीयक क्रिया, तृतीयक क्रिया। तो प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्रिया। प्राथमिक क्रिया मैंने बोला था कि इसमें क्या होता है, इसमें हम लोग प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करते हैं, जैसे कृषि हमारे सबसे बड़ा इसमें क्रिया है ये। इसमें हम लोग क्या बोलते हैं, कृषि के जो जो फसलें होती हैं उनको उत्पाद में कन्वर्ट करना, जैसे गेहूं से बिस्किट बनाना, डबल रोटी बनाना, ये क्या है, ये द्वितीय क्रिया है। तो डबल रोटी बनाना क्या हो गया, द्वितीय क्रिया हो गई, ये हमने पढ़ा था इसमें। डबल रोटी बनाना क्या हो गया दोस्तों हमारी, ये हमारी द्वितीय क्रिया हो गई, डबल रोटी बनाना, तो ये डबल रोटी आपकी हो गई। लेकिन इस, इसको आप तक पहुंचाना, सेवा, सर्विस देना, तो ये तृतीय क्रिया होगी। ये हमने समझा था बिल्कुल आसान तरीके से, तीन चीजें हमने समझी थी। अब समझते हैं इसको कि उत्तर में क्या होगा, क्या अंतर होता है इसमें। अंतर क्या होता है, अंतर इसमें होता है प्राथमिक क्रिया और तृतीय क्रिया। पहले हम लोग प्राथमिक क्रिया समझ लें। जिन क्रियाओं का संबंध प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन और निष्कर्षण से होता है, जिनका संबंध प्राकृतिक क्रियाओं और उत्पादन के निष्कर्षण से होता है, उनमें हम उनको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राथमिक क्रिया कहते हैं। मतलब जिन जिन क्रियाओं में हम लोग किसका इस्तेमाल कर रहे हैं, प्राकृतिक संसाधनों का इस्तेमाल कर रहे हैं उसका, और उससे जो उत्पन्न होता है सब्जियां, फल, फसलें, ये सब हो रहा है, तो इसको हम लोग प्राथमिक कहते हैं। जैसे कृषि हो गया, मत्स्यन हो गया, वानिकी हो गया, ये आदि क्रियाएं हैं। इसमें दोस्तों एक जगह ये भी लिखा मिलेगा आपको, खनन। खनन भी प्राथमिक क्रिया है, इसमें भी प्राकृतिक संसाधन का इस्तेमाल, खनन निकाल रहे हैं ना, खनन करना प्राथमिक क्रिया है। अब उसको उद्योगों तक पहुंचाना वो सेकेंडरी क्रिया है, उद्योग उसको क्या कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, तो खनन भी इसमें आ जाता है। सारी चीजें क्या है, प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत आती हैं, कृषि, मत्स्यन और वानिकी और खनन। और इसमें क्या बोल सकते हैं, जिन क्रियाओं का संबंध प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन, प्राकृतिक संसाधन आप समझते होंगे, फसलें हो गए, फल, ये सब प्राकृतिक चीजें हैं ना। तो हम बोलते हैं ना कि प्राकृतिक चीजें खाया करो, ये समोसा वमोसा हम लोग खाते हैं ना, तला गला खाते हैं, तो लोग क्या बोलते हैं, ये सब छोड़ो, इससे आपका पेट खराब हो सकता है, आप प्राकृतिक चीजें खाओ, सब्जी खाओ, फल खाओ, प्राकृतिक। तो आप सम, समझ गए होंगे प्राकृतिक चीजें क्या होती है। तृतीय क्षेत्र की बात कर लेते हैं हम लोग।
तृतीय क्षेत्र में क्या होता है? जिन क्रियाओं का संबंध प्राथमिक और द्वितीय क्रियाओं के सेवा कार्यों द्वारा सहयोग प्रदान करना होता है, मतलब जिन जो क्रिया सबसे आखिरी में तृतीयक मतलब आखिरी हो गई। अब तीसरी क्रिया का मतलब क्या, उनका मतलब यह है कि पहली वाली यानी प्राथमिक क्रिया और द्वितीय क्रियाओं की सेवा करना ही तृतीय क्रिया है। या ऐसा समझ लो कि हमने अपने अपने ऋग्वैदिक काल के बारे में सुना होगा ना कि उस समय चार अलग अलग वर्ण थे, उसमें क्या बोला गया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, वहाँ चार वर्ण थे। तो उसमें क्या बोला कि पहले जो तीन वर्ण थे इनकी सेवा करना चौथे वर्ण का काम था। तो यहाँ पर ऐसा समझ लो कि यहाँ तीन वर्ण है, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक। इन दोनों का जो सेवा देने का काम है वो किसका है, तीसरा। मान लो फॉर एग्जाम्पल फसल कट गई तो फसल को मंडी तक पहुंचाना है तो वो कौन कर रहा है, वो कोई ट्रांसपोर्टेशन परिवहन कर रहा है, कोई ट्रक ले जाएगा। या मान लो कारखाने में डबल रोटी बिस्किट वगैरह तैयार हो गए तो उसको लोगों तक पहुंचाना, दुकान तक लाना, तो दुकानदारी क्या हो गया, दुकान तक लाना परिवहन, एक तो ट्रक के माध्यम से या ट्रेन जैसे भी आपके पास आ गया तो वो क्या है, सेवा है। या वो दुकानदार जो आपको दे रहा सेवा है, या मैं जो आपको दे रहा हूँ वो सेवा है। दोस्तों शिक्षा भी सर्विस में ही आता है। आपको free of cost Magnet Brains क्या दे रहा है, आपको free of cost Magnet Brains क्या दे रहा है, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड सारे वीडियो फ्री दे रहा है। तो हम लोग आप तक ये सारा ज्ञान पहुंचा रहे हैं। तो ये क्या है दोस्तों, ये सेवा है, सर्विस जो दिखाई नहीं देती। सर्विस आपको दिखाई नहीं देगी, जिसको जो कोई उत्पाद नहीं क्रिएट करता है, लेकिन फिर भी ये आपके लिए फायदेमंद हो सकता है ऐसा कुछ। तो मैं बोल सकता हूं कि जिन क्रियाओं का संबंध प्राथमिक और द्वितीय क्रिया के सेवा कार्यों द्वारा सहयोग प्रदान करना है, समझ गए होंगे आपको, उसी को हम लोग बोलते हैं तृतीय क्रिया। जैसे यातायात, बैंक हमें लोन दे रही है, बैंकिंग हमारे पैसे को सिक्योर करे, स्वास्थ्य हॉस्पिटल्स हमें सर्विसेज दे रहे हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आप फ्री में इलाज करा सकते हैं। सर्विस का मतलब ये नहीं कि हर चीज़ फ्री में मिलना चाहिए, हो सकता है आप उसमें कुछ पैसा पे करो लेकिन आपको सर्विस तो मिल रही है ना। नहीं तो पैसा पे करने के बाद भी मान लो चीज़ नहीं मिले तो, मान लो दुकानदार के पास कोई चीज़ है ही नहीं जो आपको चाहिए, आपके पास लाखों रुपए पड़े लेकिन उसके पास वो दस रुपए वाली चीज़ भी नहीं है, आप कैसे खरीद पाओगे? नहीं खरीद पाओगे ना। जब तक उसकी सेवा आप तक नहीं पहुंचेगी तब तक वो चीज़ सर्विस वहाँ तक नहीं पहुँच पाएगी, आप कर ही नहीं सकते। मान लो फॉर एग्जाम्पल आपके पास में एक करोड़ रुपए पड़ा है, आपके पास सूटकेस में एक करोड़ रुपए पड़ा है और आप सहारा के मरुस्थल में घूम रहे हो, तो क्या आप उस एक करोड़ रुपए क्या कर पाओगे? सहारा मरुस्थल में उसका क्या काम, ना दुकान है ना कुछ है। तो खाली पैसा से कुछ नहीं होता, सर्विस भी तो होनी चाहिए उस, उस जगह पर। वो सर्विस प्रोवाइडर क्या करते हैं, आपको वहाँ तक वो चीज़ उपलब्ध कराते हैं। तो प्राथमिक और द्वितीयक चीज़ों को, क्रियाओं के अंदर जो भी उत्पाद है उनको सेवाओं के माध्यम से जनता तक पहुंचाना तृतीय क्रिया है। शिक्षा, मैंने बोला ना शिक्षा भी इसमें है, बीमा आदि तृतीयक क्रियाओं के उदाहरण है। यहाँ तक आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि तृतीय क्रिया क्या है और प्राथमिक क्रिया क्या है। तो दोनों में अंतर समझ में आ गया, ये प्राथमिक क्रिया हो गई और ये तृतीय क्रिया। द्वितीय क्रिया दोस्तों इसमें नहीं पूछा गया था, इसलिए हम लोग सीधा दो ही क्रिया की बात करेंगे। नेक्स्ट बात की जा रही है निर्वाह कृषि और गहन कृषि के बारे में कि निर्वाह कृषि क्या होती है और गहन कृषि क्या होती है। तो देखिए दोनों एक ही प्रकार है, निर्वाह कृषि का प्रकार ही है, गहन कृषि भी निर्वाह के अंतर्गत ही आता है। निर्वाह कृषि और गहन कृषि दोनों क्या क्या होती है, अंतर स्पष्ट करना है दोनों के बीच में कि भाई क्या क्या होती है। निर्वाह में क्या होता है, सीधा लिखा हुआ निर्वाह मतलब जीवन निर्वाह के लिए की जाने वाली खेती। इसमें पूरा परिवार मिलकर के क्या करता है, श्रम करता है। बहुत छोटे खेत होते हैं, किसान के पास ज़्यादा मशीनरी भी नहीं होती है, कम से कम प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल किया जाता है, उत्पादकता भी कम होती है क्योंकि पारंपरिक प्रकार की खेती करते हैं। यही तो हमने पढ़ा था, यही सब कुछ इसमें है। केवल कृषक परिवार की आवश्यकता की पूर्ति के लिए की जाने वाली कृषि को निर्वाह कृषि कहते हैं। जीवन निकालने के लिए, जीवन जीने के लिए जो की जाती है और कृषक जो अपनी फैमिली के लिए उगाता है उसी को हम लोग बोलते हैं निर्वाह कृषि। निर्वाह कृषि के अंतर्गत एक वर्ष में केवल एक ही फसल उगाई जाती है क्योंकि सिंचाई की सुविधा भी नहीं होती उसके पास में, इस वजह से इसमें केवल एक फसल उगाई जाती है। बारिश हुई, फसल उगा ली और जी लिया। इसमें वो भी आता है जैसे आदिम लोग करते हैं ना, आदिम जनजाति के लोग करते हैं। इसमें कृषि में परंपरागत तरीके का उपयोग किया जाता है। श्रम जो है वो पारिवारिक होता है, परंपरागत तरीके का उपयोग किया जाता है। परंपरागत तरीके मतलब हाथ से काम करना, मशीनों की आवश्यकता नहीं पड़ती, मशीनें है ही नहीं तो उनके पास है ही नहीं, कहाँ से इस्तेमाल करेंगे। और मजदूरी जो है खुद परिवार से करते हैं, और बीज जो है वही जो बोया गया था पिछले साल, जो उगा था उसी से दोबारा बो दिया जाएगा, तो दोबारा उसी बीज को बोलना, बदलना नहीं, उसी को हम लोग पारंपरिक खेती कहते हैं। तो ये तो हो गया आपका निर्वाह कृषि। तो आपका गहन कृषि क्या होता है जरा उसको समझ लेते हैं। गहन कृषि क्या हो गया, भूमि के एक छोटे टुकड़े पर अधिक परिश्रम द्वारा अधिक उत्पादन प्राप्त किया जाना। अब यहाँ पर गहन कृषि और निर्वाह कृषि में थोड़ा सा अंतर है। वहां पर भी उनके पास छोटा सा ही टुकड़ा है, लेकिन यहाँ पर परिश्रम ज़्यादा कर रहे हैं, एक से ज़्यादा बार खेती कर रहे हैं, मतलब साल में एक से ज़्यादा फसल उगा रहे हैं, वहाँ एक ही बार उगा रहे हैं। और परंपरागत तरीकों से थोड़ा सा आगे जाकर के थोड़ी पूंजी भी लगा रहे हैं और श्रम की मात्रा भी अधिक हो रही है, पूंजी अलग ज़्यादा लगा रहे हैं, श्रम की मात्रा अधिक लगा रहे हैं। और गहन कृषि के मतलब एक से अधिक फसल उगा सकते हैं। गहन कृषि के अंतर्गत एक वर्ष में एक से अधिक अधिक फसल उगाई जा सकती है। तो यहाँ तक भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो फसलें इसमें इसमें प्रति इकाई पूंजी और श्रम की मात्रा भी क्या होती है, अधिक होती है। प्रति इकाई जो पूंजी लगती है वो भी ज़्यादा लगती है, श्रम की मात्रा भी ज़्यादा लगती है, क्योंकि प्रोडक्टिविटी अच्छी होगी ना, क्योंकि वो ज़्यादा उत्पादन लेने का प्रयास करते हैं, खाली अपने परिवार की पूर्ति ही नहीं, जबकि कुछ पैसा कमाने के उद्देश्य से भी ये काम किया जाता है, जिसको हम लोग दोस्तों क्या कहते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं गहन कृषि। तो यहाँ आपको अंतर समझ में आ गया गहन कृषि और निर्वाह कृषि में। उसमें एक साल में एक बार की जाती है, एक साल में एक से अधिक बार की जाती है। यहाँ पर श्रम ज़्यादा है, वहाँ पर नहीं। परंपरागत खेती, पूंजी भी लगा रहे हैं, वहाँ पूंजी नहीं, घर की आवश्यकता की पूर्ति करना है। तो ये थोड़ी सी उससे बेहतर तरीके की है।
लेकिन इसमें भी है तो ये भी निर्वाह कृषि का ही एक प्रकार। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो आज हमने कंप्लीट कर लिया है हमारा NCERT सॉल्यूशन। NCERT सॉल्यूशन के अंतर्गत हमने कई प्रकार के प्रश्नों के उत्तर समझे हैं। दोस्तों, अगर आपको YouTube पर हमारे वीडियो सर्च करने में समस्या हो रही है, आपको सीक्वेंस में वीडियो नहीं मिल पा रहे, आप परेशान हो रहे हैं कि कोई टॉपिक आपका छूट गया और आप ढूंढ नहीं पा रहे हैं, तो उसका एक बेहतर तरीका हमने हम लेकर के आए हैं दोस्तों। आप सीधे हमारी वेबसाइट magnetbrains.com पे जा सकते हैं। इस magnetbrains.com पे जैसे ही आप सर्च करोगे, आप क्लिक करोगे, आपको इस तरह आपको आपकी हमारी वेबसाइट की विंडो दिखाई देगी, जिसमें आपको CBSE Hindi Medium पर क्लिक करना है। दोस्तों, CBSE Hindi Medium पर जैसे ही क्लिक करोगे आपको यहाँ पर क्लासेस दिखाई देगी, ग्यारहवीं, बारहवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, छठी, सातवीं। तो आपको आठवीं सिलेक्ट करना है। जैसे ही आपने आठवीं सिलेक्ट किया, आपको कक्षा आठ में पढ़ाने वाले सारे शिक्षकों के फोटो और उनके सब्जेक्ट के नाम और उनके नाम सब दिखाई देंगे। अब आपको जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है उस पर वॉच नाउ पर क्लिक करिए। जैसे आप वॉच नाउ पर क्लिक करते हो, आपके सामने दूसरा विंडो ओपन हो जाता है। इस विंडो में आपको देखना क्या है, चैप्टर वाइज रिवीजन, और जो भी चैप्टर की पूरा डिस्क्रिप्शन नीचे सारे चैप्टर का दिया हुआ, जो जो चैप्टर पूरे हो चुके हैं दोस्तों सब कुछ दिया हुआ है। आप जाकर के सीधा देख सकते हो हमारा वीडियो। जैसे आप क्लिक करोगे किसी चैप्टर पर, आपको वो वीडियो खुलता दिखाई देगा और आपको आसानी से आपका वीडियो मिल जाएगा। इससे आपको कोई डिस्टर्बेंस भी नहीं होगा। आप केवल उस समय केवल हमारा वीडियो ही देख देख रहे होंगे, फिर आपको अलग से कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा कोई, कोई अलग से कोई चीज़ कि भाई आपको यूट्यूब पर जो परेशानी होती है, आपको ऐसी कुछ परेशानी यहाँ महसूस नहीं होगी और आपको सीधे सीधे हमारा वीडियो मिल जाएगा। तो एक बेहतर तरीका है दोस्तों। दोस्तों मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों के लिए लेकर के आया है हंड्रेड परसेंट मुफ्त शिक्षा, जो कि क्लास छः से कक्षा बारहवीं तक के सभी विद्यार्थियों के लिए है और ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर दी जा रही है हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यमों में। दोस्तों दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो बहुत अच्छे लग रहे हैं और हमारे द्वारा दिया गया जो जो सजेशन जो हम लोग आपको पढ़ा रहे हैं वो तरीका अगर आपको अच्छा लग रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं और प्लीज़ हमारे चैनल को इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करना पड़ेगा, तो ये करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।